हेलो दोस्तों, आपका हमारे easy to learn by VRakesh channel पर बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, संस्कृत में लिखी गई तंत्र मंत्र से संबंधित कवच स्तोत्र आदि का पाठ करने और समझने में हम सभी लोगों को थोड़ी दिक्कत होती है। अतः इस चैनल के माध्यम से हम आप लोगों को कवच स्तोत्र आदि का पाठ सरलता से कैसे करें बता रहे हैं। साथ ही साथ कुछ शब्दों के अर्थ भी इस कवच में बताएंगे ताकि आप देखें और समझ सकें कि हम लोगों के तांत्रिक ग्रंथों में कुछ शब्दों को कैसे छुपाया गया है और क्यों इसे गूढ़ विद्या कहा जाता है। वैसे किसी भी स्तोत्र आदि को पूरी तरह से सही सही समझना काफ़ी मुश्किल है और किसी भी स्तोत्र आदि का पाठ करते समय यह भी ध्यान रखें कि कुछ संस्कृत शब्दों के कहीं-कहीं एक से ज़्यादा अर्थ भी हो सकते हैं या भिन्न अर्थ भी हो सकते हैं। तो आज इस कवच को समझने के लिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहें। आज हम आप लोगों के लिए माता श्री भुवनेश्वरी का त्रैलोक्य मोहन कवच लेकर आए हैं। श्री देवी उवाच भगवन परमेशान सर्वागम विशारद, भगवन परम ईशान सर्व आगम विशारद, ऐसे भी बोल सकते हैं। कवचम भुवनेश्वर्यः कथयस्व महेश्वर। श्री भैरव उवाच शृणु देवी महेशानी कवचम सर्वकामदम त्रैलोक्य मोहनम नाम सर्व इप्सित फलप्रदम। अब विनियोग का मंत्र पढ़ते हैं। ओम अस्य श्री त्रैलोक्य मोहन कवचस्य श्री सदाशिव ऋषि विराट छंदः श्री भुवनेश्वरी देवता चतुर्वर्ग सिद्ध्यर्थम कवच पाठे विनियोगः। अब यहाँ पे थोड़ा ऋषि न्यास दिया हुआ है। श्री सदाशिव ऋषये नमः शीर्षि विराट छंद से नमः मुखे श्री भुवनेश्वरी देवतायै नमः हृदय चतुर्वर्ग सिद्ध्यर्थम कवच पाठे विनियोगाय नमः सर्वांगे। यह माता भुवनेश्वरी का बहुत ही दिव्य कवच है और इस कवच में बहुत सारे बीज मंत्रों का प्रयोग हुआ है, जिससे यह कवच बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली हो जाता है। मूल कवच यहाँ से शुरू होता है। ओम ह्रीं क्लीं में शिरः पातु श्रीं फट पातु ललाटकम सिद्ध पंचाक्षरी पायान नेत्रे में भुवनेश्वरी श्रीं क्लीं ह्रीं में श्रुति पातु नमः पातु च नासिकां देवी षड अक्षरी पातु वदनं मुंडभूषणा ॐ ह्रीं श्रीं ऐं गलं पातु जिह्वां पायान् महेश्वरी। ऐं स्कन्धौ पातु मे देवी महात्रि भुवनेश्वरी। ह्रूं घंटा में सदा पातु देव्य एकाक्षर रूपिणी। ऐं ह्रीं श्रीं हुं तु फट् पायाद ईश्वरी में भुजद्वयम्। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं फट् पायाद भुवनेशी स्तनद्वयं। ह्रां ह्रीं ऐं फट् महामाया देवी च हृदयं मम। ऐं ह्रीं श्रीं हुं तु फट् पायात् पार्श्वकां स्वरूपिणी। ॐ ह्रीं क्लीं ऐं नमः पायात् कुक्षिं महाषडक्षरी। षड अक्षरी का अर्थ छह अक्षर होता है, तो यहाँ ओम ह्रीं क्लीं ऐं नमः जो है छह अक्षर का मंत्र है, षड अक्षर मंत्र। ऐं सौः ऐं ऐं क्लीं फट स्वाहा कटी देशे सदावतु अष्टाक्षरी महाविद्या देवेशी भुवनेश्वरी। यहाँ श्लोक संख्या सात में ऐं सौः ऐं ऐं क्लीं फट यह अष्ट अक्षर मंत्र है जिसको यहाँ पे बताया गया है। ओम ह्रीं ह्रौं ऐं श्रीं ह्रीं फट पायान में गुह्य स्थलम सदा षड अक्षरी महाविद्या साक्षात ब्रह्म स्वरूपिणी। ऐं ह्रां ह्रौं ह्रूं नमो देव्यै देवी सर्वं पदं ततः दुस्तरं पदं तारय तारय प्रणवद्वयं स्वाहा इति महाविद्या जानुनी में सदावतु। ऐं सः ॐ ऐं क्लीं फट् स्वाहा जंघे अव्याद भुवनेश्वरी। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं फट् पायात् पादौ में भुवनेश्वरी। ॐ ॐ ह्रीं ह्रीं श्रीं श्रीं क्लीं क्लीं ऐं ऐं सौः सौः वद वद वाग्वादिनी इति च देवी विद्याया विश्वव्यापिनी सौः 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 ऐं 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 क्लिंग क्लिंग क्लीं श्रीं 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 ह्रीं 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 ॐ ॐ ॐ चतुर्दशात्मिका विद्या पायात् बाहु तु मे सकलं सर्वभीतिभ्यः शरीरं भुवनेश्वरी। ॐ ह्रीं श्रीं इंद्र दिग्भागे पायान में च अपराजिता। यहाँ जो शब्द दिख रहा है चापराजिता, चा पराजिता को च अपराजिता बोलेंगे। अपराजिता दुर्गा जी का एक नाम है। स्त्रीम ऐं ह्रीं विजया पायाद इंदुमद अग्नि दिक् स्थले। ओम श्रीं सौः क्लीं जया पातु याम्यां मां कवचान्वितं। ह्रीं ह्रीं ऐं सौः सः पायान्नैऋतिर्मां तु परात्मिका। ॐ श्रीं श्रीं ह्रीं सदा पायात् पश्चिमे ब्रह्मरूपिणी। ॐ ह्रां सौः मां भयाद रक्षेद् वायव्यां मन्त्ररूपिणी। ऐं क्लीं श्रीं सौः सदा व्यान मां कौवेर्यां नगनन्दिनी। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं महादेवी ऐशान्यां पातु नित्यशः। ॐ ह्रीं मंत्रमयी विद्या पायादूर्ध्वम। यहाँ पायादूर्ध्वम जो दिख रहा है इसे पायाद ऊर्ध्वम पढ़ेंगे, पायाद ऊर्ध्वम। ॐ ह्रीं मंत्रमयी विद्या पायादूर्ध्वम सुरेश्वरी। ऊर्ध्वम मतलब ऊपर की दिशा होती है। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मां पायाद ध अस्था भुवनेश्वरी। पायादध अस्था को पायाद अध अस्था पढ़ेंगे, अध नीचे के डायरेक्शन के लिए कहा गया है। तो ओम ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मां पायाद अधः अस्था भुवनेश्वरी। एवं दश दिशो रक्षेत सर्वमंत्रमयो शिवा। प्रभाते पातु चामुंडा श्रीं क्लीं ऐं स्वः स्वरूपिणी। मध्याह्ने व्यान माम अम्बा श्रीं ह्रीं क्लीं ऐं स्व स्वरूपिणी। सायं पायाद उमा देवी। यहाँ पे उमा माता का नाम लिया गया है। सायं पायाद उमा देवी ऐं ह्रीं क्लीं स्व स्वरूपिणी। निषादौ पातु रुद्रानी ओम क्लीं क्रीं स्वः स्वरूपिणी। निषादौ निशा आदौ मतलब जब रात शुरू हो रहा हो तो रुद्रानी मेरी रक्षा करें। निषादौ पातु रुद्रानी ओम क्लीं क्रीं स्वः स्वरूपिणी। निशीथे पातु ब्रह्माणि क्रीं ह्रूं ह्रीं ह्रीं स्वरूपिणी। निशांते निशा अंते जब रात खत्म हो रहा है मतलब भोर के पहले। निशांते वैष्णवी पायादो मैं ह्रीं क्लीं स्वरूपिणी। सर्वकाले च मां पायादो ह्रीं श्रीं भुवनेश्वरी। एषा विद्या मया गुप्ता तंत्रेभ्यश्चापि सांप्रतम। फल श्रुति, यहाँ से फल श्रुति का भाग शुरू होता है। देवेशी कथितां तुभ्यं कवचेच्छा त्वयि प्रिये, कवचेच्छा कवच इच्छा। इति ते कथितं देवी गुह्य अंतरपरम। त्रैलोक्यमोहनं नाम कवचं मंत्र विग्रहं। ब्रह्म विद्यामयं चैव केवलं ब्रह्मरूपिणं। मंत्र विद्यामयं चैव कवचं मन्मुखोदितं। गुरुम् अभ्यर्च्य विधिवत् कवचं धारयेद् यदि। साधको वै यथा ध्यानं तत्क्षणाद् भैरवो भवेत्। सर्व पाप विनिर्मुक्तः कुलकोटि समुद्धरेत् गुरुः स्यात् सर्वविद्यासु हयधिकारो जप आदिषु शतम अष्टोत्तरं च अस्य पुरश्चर्या विधिः स्मृता। यहाँ लगता है पुरश्चरण के लिए विधि विधान से 108 बार करना है। शतम अष्टोत्तरम जप्त्वा तावद् होम आदिकम, यानी उसके बाद होम आदि करना है, हवन करना है। त्रैलोक्य विचरेद वीरो गणनाथो यथा स्वयं गद्य पद्यमयी वाणी भवेद गंगा प्रवाहवत्। पुष्पांजल्यक अष्टकम मूलेन एव पठेत सकृत। इति श्री भुवनेश्वरी त्रैलोक्य मोहन कवचम संपूर्णम। ओम। इसके कुछ श्लोकों के अर्थ पीडीएफ की फाइल में भी दिए गए हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने आप लोगों की सुविधा के लिए डाल रखा है। तो आप अगर चाहें तो वहां से इसकी पीडीएफ फाइल की एक कॉपी डाउनलोड कर सकते हैं। कभी-कभी हम आप लोगों की सुविधा के लिए कुछ अन्य तंत्र ग्रंथों के भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देते हैं, जिससे अगर आपकी इच्छा हो तो आप उन ग्रंथों का भी अध्ययन कर सकें। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो आप हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें तथा बेल की आइकन को दबाना न भूलें। धन्यवाद।